हेलो दोस्तो, मिलम मौत सल में आपका बहुत बहुत स्वागत है, आज हम बात करेंगे इस प्लांट के बारे में, देखिए दोस्तो, इसका ग्रोथ देखिए कितना अच्छा हो गया है, बहुत जादा इसका ग्रोथ बढ़ गया है, इसका रूट बोंडिंग कहते हैं, जो इस तरह से जड़को इधर से उधर सभी जगह से इसको छांटूंगी, क्योंकि इसको जब तक नहीं छांटूंगी, मिती नहीं निकलेगा, तब तक इसको कुछ भी नहीं ग्रोथ बढ़ सकता है, इसलिए पहले इसको मैं काट देती हूँ, आप देखिए दोस्तो, इसमें कितन भी बनता है, इतरे केवडा के नाम से आता है, और इसको खासियत है, इसमें खुस्वू अच्छी होती है, और ये पलांट का जो कटिंग होता है, बिल्कूल स्प्राइडर की तरह होती है, इसको तो मैं पूरी तरह से कर चुकी हूँ, इसलिए इस तरह से लग रहा है, इसम तो एक पलांट की सिर्फ अलग करूंगी, इसको अलग कंटेनर में लगाऊंगी, इसमें बेबी पलांट इतना होती है, बहुत छोटा-छोटा कि आप चाहे तो एक से अनेक भी कर सकते हैं, तो इसको आप फिर रिपोर्टिंग करना है, तो किसमीटी में करें, तो बात यहा और गोबर की खादे दीजिए, लिक्वीट को खादे दीजिए, बस इतना ही में यह अपना ग्रोथ बढ़ाते रहता है, क्योंकि बहुत यह हाडली प्लांट होता है, यह धूप में अच्छी तरह से ग्रोथ करता है, कोई दीकत इसको नहीं होती है, देखिए मैंने एक प् स्वाइल दे दीजिए, गार्डन वाला, और 20 पर्चेंट आप इसमें गोबर खादे दीजिए, 20 परसेंट दे दीजिए, रेत रीच लिए देते हैं कि वेल्डेन स्वाइल रहता है, बहुत अच्छा रहता है, इसको नमी उतना भी पसंद नहीं है, इसलिए इसको वेल्ड पानी डाल दीजिए, मिट्टी डालने के बाद इसमें पानी डाल दीजिए, इसको कोई दिकत नहीं है, अपना गुरोत बना लेगा थोड़ा सा इसको एक दो घंटा के लिए छाओं में रख दीजिए, तो दोस्तों अगर अन्य करना है, तीसी तरह से आप किजिए और अप पानी डाल के लिए इसको हम थोड़ा सा छाओं में रखेंगे, एक सीमन का पोट में ने लिया है, इसमें देखिए इसमें ट्रेनिंग सिस्टम बनाए हुए हैं, इसमें दिक्रा रख दीजिए, आवास मिट्टी जो स्वाइल हमने बनाए हैं, वही स्वाइल डाल रही इसको आप कट करने हैं, इसको आप कट करने हैं, क्योंकि जब तक ने कट करिएगा तब तक अपना ग्रोथ नहीं बढ़ाएगा, इससी तरह से ही पर रुखा हुए गरेगा, और यह हादी प्लांट बहु जागा होता है, इसको कोई मेंटेनेंस की ज़रूरी नहीं है, सिर् स्पाइडर प्लांट भी होता है, स्पाइडर की तरह यह अपना पंप्री पुरा तरह से खलाए हुए निचे की और धुकाते रखता है, देखने में बहुत खुब्सूरत लगता है, इसको मैंने तो अभी हाद कुर्मिंग की हूँ, इसलिए ऐसा लग रहा है, देखे एक पत्ता जो बचा हुआ है, इस तरह से रीचे जुका हुआ है, इसी तरह से होता है, तो दोस्तों इस तरह से आप अपना आगन में हैं तो इसको गुरुत बढ़ाने के लिए आप सिर्फ पानी डालिए और कभी-कभी गोबर की खाट डाल दीजिए, बस इतना है में कर दीजिए, क्योंकि एर लेगा तो दिकत करेगा जड़को, इस तरह से अच्छी तरह से कुछ दाब दीजिए इसको मिटी को, इसके बाद इसमें आप वाटरिंग कर दीजिए, वाटरिंग करने के बाद आप इसको रख देनी है, तो दोस्तों इसकी कुछ जानकारी देख कि इसको जल्दी नहीं कर रही थी, क्योंकि इसको छूने से बहुत जादा धार से कटने कर दर लगता है, इसलिए मैं नहीं कर रही थी, इस तरह से देखिए मैंने सारा उपर से नीचे तक कुरी हाट पूनिंग कर दीए, क्योंकि अपना गुरोज फिर बना लेगा तो किनारे अपना थोड़ा सा एक दो घंटा के लिए आप रग दीजिए, नहीं तो ना भी रह सकते हैं, क्योंकि ऐसे भी चल पड़ेगा, आए जो पॉट देख रहे हो, मैंने खुद से बनाई हुई हूँ, इसको मैंने ट्राई किया था बनाने के लिए, तो इस तरह से मेरा पोधा सभी पोधा देखिए कितना हरावरा है, बस इतना ही, अगर वीडियो पसंदा है तो लाइक कीजिए, सस्क्राइब कीजिए और ज्यादा ज्यादा सेयर कीजिए, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियों,